सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और हमारी रेगुलर वीडियोस के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। नमस्कार दोस्तों, A Digital Blogger में आपका स्वागत है। आज हम एक बिगनर लेवल की वीडियो बनाने जा रहे हैं जिसमें हम बताएंगे कि stock market के रेगुलेटर्स कौन होते हैं, उसमें उनका उद्देश्य क्या होता है और वो आपकी मदद किस तरह से करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो रेगुलेटर से पहले बात करते हैं stock market की। अब बिगिनर्स के लिए stock market को बहुत ही बेसिक एग्जांपल के साथ समझाना चाहेंगे। जैसे आप अपने आसपास किसी डिपार्टमेंटल स्टोर पे कुछ सामान खरीदने जाते हैं तो आप देखते हैं कि आपको क्या सामान चाहिए, किस रेट पे चाहिए, कुछ लेवल पे नेगोशिएट करते हैं और फिर आप सामान खरीदते हैं, उसके पैसे देते हैं और फाइनली वो सामान घर लेके जाते हैं। stock market भी ऑलमोस्ट सिमिलर है। इसमें आप देखते हैं कौन सी कंपनीज के शेयर्स में आप इंटरेस्टेड हैं, उसके बाद जिस तरह से बायर होता है वैसे ही एक सेलर होता है जो कि अपने स्टॉक्स को एक स्पेसिफिक बिड प्राइस पे बेचना चाहता है। तो उस लेवल पे कुछ ना कुछ नेगोशिएशन वहां भी होती है और फाइनली जो प्राइस कोट किया जाता है, अगर आपको वो सही लगता है उस प्राइस पे आप उस स्टॉक को खरीदते हैं। यहाँ पे लेकिन आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं होती। स्टॉक मार्केट में आप इलेक्ट्रॉनिक या इंटरनेट के माध्यम से ये खरीद फरोख्त कर सकते हैं। तो स्टॉक मार्केट एक तरह से एक मीडियम बनता है स्टॉक्स का बाय और सेल करने के लिए। हालांकि ये भी है कि डायरेक्टली आप स्टॉक मार्केट से नहीं खरीद सकते कोई शेयर, उसके लिए आपको किसी स्टॉक ब्रोकर की आवश्यकता रहती है। खैर वो टॉपिक किसी और दिन डिस्कस करेंगे। तो अभी मुद्दे पे पॉइंट ये है कि डायरेक्टली आप निवेश नहीं कर पाएंगे स्टॉक मार्केट में और एक तरह से किराने की दुकान, डिपार्टमेंटल स्टोर का एग्जाम्पल आप अपने दिमाग में रख सकते हैं। तो अगर अब स्टॉक मार्केट का बाजार लगा है तो ग्राहक भी होने जरूरी हैं। तो स्टॉक मार्केट में अलग अलग लेवल के पार्टिसिपेंट्स होते हैं। इसमें डोमेस्टिक रिटेल पार्टिसिपेंट्स होते हैं जो आपके जैसे हमारे जैसे रिटेल लेवल पे ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट करते हैं। वहीं एनआरआई और ओसीआई भी होते हैं जो लोग इंडियन ओरिजिन के होते हैं लेकिन इंडिया में नहीं रहते, वो लोग भी इंडियन स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस भी होती हैं जिसका एक अच्छा खासा example LIC life insurance corporation है, एक बड़ी कॉर्पोरेट एंटिटी है इस पर्टिकुलर सेगमेंट में। वहीं एएमसीज डोमेस्टिक लेवल पे होती हैं, एसेट मैनेजमेंट कंपनी, जिसमें आप म्यूचुअल फंड्स में जब निवेश करते हैं तो बड़ी बड़ी कंपनी जिसमें नाम आते हैं SBI mutual fund, DSP, BlackRock, Fidelity Investments, HDFC AMC, ये सब भी किसी ना किसी लेवल पे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं।
फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स भी होते हैं जो कि नॉन इंडियन एक तरह से कॉर्पोरेट एंटिटीज होती हैं, और फॉरेन एसेट मैनेजमेंट कंपनीज होती हैं। इसमें हेज फंड्स, बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं जो फॉरेन का पैसा अपने भारतीय बाजार में लगाती हैं। तो ये हैं अलग अलग लेवल के पार्टिसिपेंट्स जो कि stock market में निवेश करते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, डिपेंडिंग कि वो किस तरह की ट्रेडर, किस तरह के इन्वेस्टर या हिंदी में कहें तो निवेशक हैं। तो अब जब stock market की बात आई है तो डेफिनेटली एक पॉइंट ना पॉइंट लेवल पे कुछ ग्रीड भी आ सकता है क्योंकि पैसा इन्वॉल्व है। तो ग्रीड आएगा तो कुछ ना कुछ कंसर्न्स, कुछ ना कुछ इश्यूज भी हो सकते हैं। जो लोग सेफ खेलते हैं या रादर साफ खेलते हैं उनके लिए दिक्कत हो सकती है। इसीलिए रेगुलेटर्स का होना जरूरी है। पूरी stock market को इंडिया में रेगुलेट करता है sebi. sebi है Securities and Exchange Board of India. अब sebi stock market में एक अच्छा खासा काम करती है। वैसे तो इनके 7-8 अच्छी खासी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, लेकिन मेन उद्देश्य इनका है छोटी मछली को बड़ी मछलियों से बचाना। अब अगर रेगुलेशन बीच में आई है तो सर्टेनली ये सरकारी एक रेगुलेशन है और उसमें अलग अलग लेवल पे कुछ ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज ये अदा करती है। छोटी मछली से तात्पर्य ये है जो भी रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, जो भी छोटे निवेशक हैं, उनको बड़ी बड़ी कंपनी से, बड़े बड़े स्कैम्स को होने से दूर रखना और सर्टेनली उससे ओवरऑल जो एनवायरनमेंट रहेगा, माहौल रहेगा stock market का, वो भी साफ रहेगा। तो ओवरऑल अगर हम बात करें रिस्पॉन्सिबिलिटीज की, तो पहले बात तो sebi को ये देखना है कि एनएसई और बीएसई जो कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हैं, उसमें जो ओवरऑल बिजनेस है वो फेयरली खेला जाए। स्टॉक ब्रोकर या जो सब ब्रोकर होते हैं वो अपना काम फेयरली करें। जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं, जो हमने अभी बात की 4 या 5 तरह के, वो भी किसी अनफेयर प्रैक्टिस में ना पड़े। जो कॉर्पोरेट्स हैं बड़े बड़े, वो अपने पैसे का फायदा उठा के ओवरऑल stock market को किसी तरफ इंक्लाइन या डिक्लाइन ना करें। छोटे निवेशक, जैसे हमने बताया, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना। बड़े निवेशक जो कि अच्छे खासे कैश पाइल के आ सकते हैं, वो मार्केट को मैनिपुलेट कर सकते हैं, इन चीजों से दूर रखना और ओवरऑल जो मार्केट है उसको डेवलप भी करना। अब जैसे आप देख रहे हैं कि मार्केट या सेंसेक्स या अलग अलग जो इंडिसेस हैं वो अच्छी खासी बढ़ रही हैं पिछले 6 महीने साल में, तो सर्टेनली उसमें sebi का भी एक अच्छा खासा रोल है। और अगर एक भी एंटिटी कुछ भी फैंसी काम करेगी, कुछ भी गलत करेगी, तो ओवरऑल stock market का, ओवरऑल एक्सचेंजेस का माहौल खराब होता है और सर्टेनली एक डर भी पैदा होता है निवेशक में। तो इसीलिए हर एक पार्टिसिपेंट के लिए sebi ने अच्छे खासे फ्रेमवर्क्स बना रखे हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रखे हैं, ऑडिट किए जाते हैं ताकि सभी तरफ से फेयर प्रैक्टिस खेली जाए। तो ये था एक इंट्रोडक्टरी video जिसमें हमने बताया कि अलग अलग पार्टिसिपेंट्स कौन से हैं, stock market का गेम क्या है और sebi का ओवरऑल पोजीशन क्या है, उद्देश्य क्या है इस पूरे इकोसिस्टम में। अगर आपके पास कुछ सवाल है तो आप हमें कमेंट्स में नीचे बता सकते हैं, सर्टेनली हम आपका जवाब जरूर देंगे।
और वहीं अगर आप डायरेक्टली निवेश में stock market में एंटर करना चाहते हैं और स्टॉक ब्रोकर चाहते हैं एक लेवल पे, तो सर्टेनली आप यहाँ पे adigitalblogger.com/freecallback broker choice पे जाके अपनी डिटेल्स, अपनी प्रेफरेंसेस बताइए, उसके कॉरेस्पॉन्डिंग आपको ब्रोकर्स की डिटेल सेंड की जाएंगी। तो इस video में बस इतना ही। आशा करते हैं कि video आपको पसंद आया हो। अगर ऐसा है तो इसको लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और सर्टेनली सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल यूट्यूब के। बाकी सोशल मीडिया चैनल जिसमें Facebook, Twitter, टम्बलर और स्लाइड शेयर पे हम मौजूद हैं। अलग अलग लेवल पे रेगुलरली कंटेंट अपडेट किया जाता है, उस पर आप हमें लाइक सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस कंटेंट से अपने आप को अपडेट रख सकते हैं। तो इस video को देखने के लिए फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye bye.